आज हमारे सामने परजेंट है All New Hero Glamour Axe Tech ये वाला जो आप लोग कलर देख रहे हैं ये जो है All Black कलर है इधर आप लोग देख सकते हैं All New Passion Axe Tech ये जो है Red कलर में है दोनों जो है काफी अच्छा बाइक है ये जो है 125cc सेगमेंट में है वो 110cc सेगमेंट में है तो अगर आप भी 2023 में एक न्यू बाइक लेना चाते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखे आपका भी सारा डाउट किलियर हो जाएगा और इस वीडियो में हम इन दोनों बाइक का डिटेल में कमपेर करने वाले हैं दोनों का ओन रोट प्राइस दोनों में आपको क्या माइलेज मिलता है और जो है दोनों बाइक में क्या क्या फीचर में डिफरेंस है सारा कुछ आपको डिटेल में पता चलने वाला है तो आप लोग जो है वीडियो को एंड तक जरूर देखें और चैनल पर अगर नए है तो चैनल को सस्क्राइब कर ले सबसे पहले जो है आप लोग देख सकते हैं ये वाला जो वेरियंट है ये जो है डिस ब्रेक वाला वेरियंट है ये जो गिलेमर आप लोग देख रहे हैं तो इसका जो अन रोट प्राइज है वन लेक के एप्रॉक्स है और ये जो आप लोग पैसन एक्स्टेक देख रहे हैं ये जो है ड्रम ब्रेक वाला भेरियंट है तो इसका जो अन्रोड प्राइज है नाइन्टी थिरी थाउजन के एप्रॉक्स है दोनों में आपको काफी अच्छा माइलेज देखने को मिल जाता है इसका जो एक बार आप लोगो मीटर रॉन करके दिखाते हैं और फ्रंट प्रोफाइल से आप लोग लुक देख सकते हैं इसमें जो है आपको फूल एलेडी जो है लाइट का सेटप मिलता है यहां पर जो है आपको डीरल दिया गया एलेडी में और इधर जो है आप प्रोजेक्टर में मिलता है और इसमें आप लोग देख सकते हैं इसका भी जो है फूल एलेडी में मिलता है इसका जो आपको वाइजर जो है फूल ब्लैक कलर में मिलता है सेंटर में आपको हीरो का 3D में लोगो दिया गिया है और जो है इंडिकेटर आपको बलवाला मिलता फ्रंट में इसमें आपको टेलिस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है और मटगाट जो है आपको बोडी कलर दिया गिया है दोनों दरब आपको रिफ्लेक्टर मिलता है और फ्रंट में आपको 80 बाइ 100 सेक्षन का टायर मिलता है जो की 18 इंच के अलोई विल पर माउंट है इसका जो जो है आपको गलेमर का ब्रांडिंग मिल जाता है इधर आप लोग जो है पैसन एक्स्टेक देख रहे हैं तो इसका वाइजर जो है आपको डूल टोन कलर में मिलता है ब्लैक और रेड यह जो है काफी अच्छा लूक निकल के आ रहा है यहां सेंटर में आपको हीरो का 3D मे स्टिकर दिया गिया है और जो है इंडिकेटर आपको बल वाला मिलता है फ्रंट में इसमें भी आपको टेलिस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है मटगाड जो है इसमें आपको डूल टोन कलर में दिया गिया है इधर जो है गलोसी रेड और इधर आप लोग देख सकते हैं मैट ब्लेक कलर में आपको इसका मठगाड मिलता है और इसमें भी आपको फ्रट में एटे बाइ-हन-डेट सेक्شन पी टाइर मिलता है जो कि 18 इंच के ऐलोईρί विल पर माउंट है १ curriculum के अप invert इंजन देख सकते हैं, दोनों का इंजन जो है आपको सिल्वर और ब्लैक कलर में दिया गिया है, इसका भी आप लोग देख सकते हैं, सिल्वर और ब्लैक कलर में आपको इंजन मिलता है, गलेमर एक्स्टेक का आप लोगो बता देते हैं, इसमें जो है आपको काफी पावर्फ 13.2 cc का इंजन मिलता है, एर कुल 4 स्टॉक सिंगल सेलेंडर, जोगी पावर जेनरेट करता है, 9.15 PS, और टॉर्क 9.79 nm जेनरेट करता है, दोनों में आपको काफी पावर कुल और रिफाइन इंजन मिलता है, यहां आप लोग देख सकते हैं, इसमें आपको 4-speed gearbox मिलता है, इसके side stand में आपको engine cut-off sensor दिया गया है, और इधर आप लोग जो है, गलेमर एक्स्टेक में देख सकते हैं, इसमें आपको 5-speed gearbox दिया गया है, और इसमें भी आपको side stand में engine cut-off sensor मिलता है, और इसमें आपको side profile से दोनों बाइक का look देख सकते हैं, काफी अच्छा look निकल के आ रहा है, इधर आप लोग गलेमर देख रहे हैं, गलेमर एक्स्टेक, तो इसका जो tank है, यह आपको full black में मिलता है, यहां आपको गलेमर का 3D में जो है sticker दिया गया है, और यहां पर आपको X-Tec का एक sticker मिलता है, तो काफी अच्छा look निकल के आ रहा है, और यहां पर आपको silver color का graphics दिया गया है पीछे तक, तो यह जो है इसके look को काफी enhance कर रहा है, यहां भी जो है आपको boxy design में जो है graphics मिलता है, यहां आप लोग देख सकते हैं, प्रोग्रामड FI का sticker और यहां आपको I3S का sticker मिलता है, यहां आप seat call में देख सकते हैं, hero का आपको sticker दिया गया है, यह भी जो है आपको white color में मिलता है, और इधर आप लोग देख सकते हैं, पैसन X-Tec में, इसमें भी जो है आपको इसके tank में पैसन का 3D sticker दिया गया है, और side में जो है X-Tec का sticker मिलता है, carbon finish design में तो काफी अच्छा जो है look निकल के आ रहा है, यहां देख सकते हैं I3S का आपको sticker, और seat call में जो है hero का sticker दिया गया है, और पीछे तक जो है इसमें भी आपको lining दिया गया है, तो यह जो है काफी अच्छा लग रहा है देखने में, इधर engine में देख सकते हैं इसमें आपको hero का ब्रांडिंग दिया गया है, और इसमें आपको foldable footrest मिलता है rider के लिए, pillion के लिए, cover जो है इसमें आपको chain system दिया गया है, और यहाँ पर आपको ladies footrest metal का guard मिलता है, यहाँ आप लोग glamour extract में देख सकते हैं, इसमें भी जो है आपको foldable footrest मिलता है rider के लिए, pillion के लिए, इसमें भी आपको covered chain system मिलता है, और जो है इसमें आपको ladies footrest और metal का guard दिया गया है, rare में दोनों में जो है आपको adjustable sock absorber मिलता है, red color में, यहाँ देख सकते हैं इसमें भी red color में दिया गया है, इधर आप लोग पैसान extract में देख सकते हैं, इसमें भी आपको red color में मिलता है, दोनों का जो है आप लोग एक बार meter console दिखा देते हैं, full digital जो है आपको दोनों में meter console मिलता है, इसमें देख सकते हैं आपको rpm meter दिया गया है, यहाँ जो है आपको gear shift indicator का पता चलता है, यहाँ odometer, speedometer आपको मिलता है, trip देख सकते हैं, real time इसमें आप लोग average देख सकते हैं, time, date देख सकते हैं, और जो है इसमें आपको काफी सरा information दिया गया है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, इसमें आपको Bluetooth pairing का option मिलता है, जब आप इसमें Bluetooth pair कीजेगा, तो आपको call alert, SMS alert का भी पता चलता है, और जो है इस bike में आपको turn by turn navigation दिया गया है, तो यह जो है काफी अच्छा feature है, और यहाँ आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर आपको USB port दिया गया है, phone अगेरा charge करने के लिए, अब अगर हम लोग passion extract की अगर बात करें, तो इसमें भी आपको full digital meter console मिलता है, इसमें देख सकते हैं, काफी अच्छा जो है इसका animation भी निकल के आता है, यहाँ पर आपको speedometer दिया गया है, odometer मिलता है, और यहाँ पर आपको fuel gauge दिया गया है, real time mileage आपको इसमें पता चलता है, और जो है इसमें आप Bluetooth connect कर सकते हैं, और जब इसमें आप Bluetooth connect कीजेगा, तो आपको जो है call alert, SMS alert का पता चलता है, लेकिन जो है इसके में आपको turn by turn navigation नहीं दिया गया है, और जो है आपको काफी सरा light मिलता है, side stand का light, engine light, यहाँ पर neutral light, low fuel indication भी दिया गया है, और दोनों का जो है आप लोग handle देख सकते हैं, दोनों का जो है single piece में handle bar को रखा गिया है, इसमें आपको passing का switch, यहाँ पर आपको high beam, low beam का switch, indicator, horn का switch मिलता है, इधर जो है आपको i3S का switch, उसके नीचे self start दिया गया है, इधर आप लोग glamour extract में देख सकते हैं, आपको भी इसमें handle bar दिया गिया है, और handle bar में यहाँ पर आपको hero का ब्रांडिंग मिल जाता है, दोनों में आपको 10 लिटर का fuel tank दिया गिया है, काफी muscular डिजाइन है, यहाँ से देख सकते हैं, काफी अच्छा design लग रहा है, और यह जो आप लोग tank cowl देख रहे हैं, तो इसके वज़ा से जो है काफी muscular look निकल के आ रहा है, इधर भी आप लोग देख सकते हैं, पैसन एक्स्टेक में जो है आपको थोड़ा slick सा design मिलता है, लेकिन glamour एक्स्टेक में आपको काफी muscular tank मिलता है, दोनों का जो है आप लोग seat देख सकते हैं, काफी comfortable दोनों में seat मिलता है, और lengthwise भी जो है काफी अच्छा है, दोनों में जो है आप लोग rider और pillion बेटने के बाद भी बीच में आपका space बचेगा, इसमें भी जो है rider और pillion बेटने के बाद, आपका जो है बीच में काफी सरा space बचेगा और comfortable आपको seat मिलता है, इसका जो है आप लोग grab rail देख सकते हैं, यह जो है आपको black color में मिलता है, और इधर जो है आप लोग glamour extract में भी देख सकते हैं, इसमें आपको black color का grab rail दिया गया, आप अगर रेर प्रोफाइल के अगर बात करें, तो रेर से जो है आप लोग glamour extract का look देख सकते हैं, टेल लेम जो है आपको LED में मिलता है, एच सेप में देख सकते हैं, काफी अच्छा जो है look निकल के आ रहा है, यहां आपको जो है hero का branding मिलता है, इंडिकेटर जो है दोनों में आपको बल वाला मिलता है, और यहां number plate का light दिया गिया, यहां आपको reflector मिलता है, mudguard जो है आपको fiber में दिया गिया है, और इधर आप लोग passion extract देख रहे हैं, यहां भी आपको hero का branding मिलता है, और इसका जो है आप लोग tail lamp देख सकते हैं, यह जो है आपको bulb वाला दिया गिया है, और indicator भी आपको bulb में मिलता है, यहां पर जो है number plate का light उसके नीचे आपको reflector, और mudguard जो है आपको fiber का दिया गिया है, और जो है आप लोग को rare tire section बता देते हैं, इसमें आप लोग देख सकते हैं, इसमें जो है आपको 80 by 100 section का tire मिलता है, जो की 18 inch के alloy wheel पर mount है, इसमें भी आपको जो है black color का alloy दिया गिया है, रेर में जो है इसमें आपको 130 mm का drum brake मिलता है, इधर आप लोग देख सकते हैं, पैसन एक्स्टेक में, इसमें भी आपको 80 by 100 section का tire मिलता है, जो की 18 inch के alloy wheel पर mount है, इसमें भी आपको black color का alloy wheel दिया गिया है, tubeless tire के साथ, इसमें भी आपको rear में 130 mm का drum brake मिलता है, और दोनों का आप लोग silencer देख सकते हैं, silencer में आपको black color का muffler दिया गिया है, इसमें भी आप लोग देख सकते हैं, black color का muffler आपको मिल जाता है, और इधर आप लोग गलेमर एक्स्टेक में देख सकते हैं, आपको यहाँ पर कीक दिया गिया है, brake pedal देख सकते हैं, इसमें भी आपको कीक मिल जाता है, काफी अच्छा जो है दोनों बाइक का आपको लुक मिलता है, तो अगर आप भी जो है 2023 में एक new bike लेना चाहते हैं, तो आप जो है इन दोनों बाइक को जो है consider कर सकते हैं, काफी अच्छा इन दोनों बाइक का price point है, काफी अच्छा दोनों बाइक में mileage मिलता है, तो चलिए फिर आप इस वीडियो को हमी पर end करते हैं अगर आपने यहां तक वीडियो को देख लिया तो वीडियो को like करें चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को subscribe करें मिलता हूँ आपसे एगली वीडियो में तब तक के लिए thank you so much